1990 के अगर हर्थ्रॉप की बात करे तो दो ही नाम सामने आते हैं एक माधुरी दिक्षिद और दूसरे श्री देवी वालियूट के हर्थ्रॉप श्री देवी जी अब नहीं रहे हाँ दोस्तों आप सही सुन रहे हैं स्री देवी जी नहीं रहें 24 फरवरी रात को वो चल बसे दुबाई में इनडिया के टाइम के हिसाफ से 25 फरवरी संजे कपूर ने ये कौंफरम किया है कि सिदेवी जी आब नहीं रहें दुबाई में वो थे, अपने हस्बेंड बॉणिकापूर और उनकी छोटी बेटी खुशी के साथ, लेकिन उनके बरी बेटी है अभी मुंबाई पे, यहापर एक शूटिंग के कारण वो दुबाई में नहीं जा सकी। तो दुबाई में क्यूँ क्यूँकि बॉनिकपूर के कजल मोहित मरवा का शादी था ये भी एक बॉलिवूट एक्टर है और शादी हो रही थी अंतरा मोतिवाला के साथ तो शादी के रात क्या हुआ शादी वाली रात पुरा जोर शोर से पार्टी चल रहा था इस पार्टी थे पार्टी में शीदेवी जी और उनके हस्बेन भी थे लेकिन कुछ दिर बाद शीदेवी जी के तबियाद खराब होने लगा और वो होटेल रूम पे चली गई और वापर जाने के बाद एक मैसिब कार्डियक एटक आया हाँ एक हाट एटक आया जो उनके जिन्देगी उनसे चीन कर ले गई शीदेवी 55 साल के हुई थी और उन्होंने बहुत सारा हीट फिल्में बॉलिवड वे दुनिया को गिफ्ट कर गई उनको 2013 साल में पद्वश्री अवार्ड भी मिला था जो की भारत की चौथे सर्वत्यम अवार्ड है शीदेवी तो हम सब लोग को छोर के चली गई लेकिन पीछे छोर गए अपने शोहर बॉनिकपूर और उनके दो बेटिया खुशी और जाने भी दोस्तों आप कॉमेंट में जरूर लिखे स्चीदेवी जी का ऐसा छोर के चले जाना वॉल्यूड इंडस्ट्री में क्या एफेक्ट होगा और लिखिए स्चीदेवी जी का आपका यादगार पल कौन सा था मुझे इंतिजार हैगा दोस्तों आपके कॉमेंट का तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा अगर बुरा लगा है तो डिसलाइक जरूर कीजिएगा हम लोग गरीब आदमियों को मुफ्त में खाना दवाई और कपरे देते हैं या पर जितना जादा सब्सक्राइबर होगा हम उतना जादा गरीब आदमी को मदद कर सकेंगे तो आप लोगों का हाथ जोर के भींती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और किसे गरिब के मुव में हसी लाइए